Hello friends, this is Rupa from CCB. अगर आप स्टूडेंट हैं और आप कोई मेडिकल फील्ड से रिलेटेड कोई कोर्स करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत काम की हो सकती है। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग ऐसे ही कुछ कोर्सेज़ के बारे में बात करते हैं। इसमें आज हम लोग स्पेशली पैरामेडिकल कोर्स के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ बात करेंगे कि आप ये कोर्स CCB के द्वारा कैसे कर सकते हैं। CCB के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंत में बात करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि पैरामेडिकल कोर्स है क्या। पैरामेडिकल कोर्स में फुली क्वालिफाइड डॉक्टर काम नहीं करते हैं। इसमें lab technician, x ray technician, CT scan technician और वर्कर्स काम करते हैं। ये मेडिकल वर्क को सपोर्ट और सप्लीमेंट करता है। ये मेडिकल के काम को बाहर से सपोर्ट करते हैं, तो इसे हम लोग प्री हॉस्पिटल ट्रीटमेंट भी कहते हैं। यहाँ ये भी समझना ज़रूरी है कि जैसे जैसे मेडिकल फील्ड में इम्प्रूवमेंट होता जाएगा वैसे वैसे पैरामेडिकल कोर्स और भी ज़रूरी होता जाएगा। ये एक ब्राइट फ्यूचर साथ ही साथ एवरग्रीन कोर्स भी है। अब बात करते हैं कि पैरामेडिकल करना है तो कौन-कौन सा कोर्स हम कर सकते हैं, क्या-क्या ऑप्शंस हैं हमारे पास, क्योंकि पैरामेडिकल के अंदर भी काफ़ी कोर्सेस होते हैं, काफ़ी ऑप्शंस होते हैं जो आप अपनी रुचि के हिसाब से चुन सकते हैं। पैरामेडिकल के अंदर तीन तरह के कोर्स होते हैं। सबसे पहले हम लोग सर्टिफिकेशन कोर्स की बात करते हैं। सर्टिफिकेशन कोर्स आप 10th के बाद कर सकते हैं। सर्टिफिकेशन के अंदर भी काफ़ी कोर्सेस होते हैं, जैसे आप certification in x ray technician, certification in operation theatre assistant, certification in ECT, CT scan, dental assistant या लैब असिस्टेंट जैसे कोर्स कर सकते हैं। अब बात करते हैं Diploma कोर्सेज की। Diploma कोर्सेज आप 12 के बाद कर सकते हैं। इस कोर्स के लिए आपका पीसीबी होना ज़रूरी है। सिर्फ एक आध कोर्सेस है जिसमें आपका बायोलॉजी होना ज़रूरी नहीं है। आप किसी भी स्ट्रीम से अपना 12 करने के बाद ये कोर्स कर सकते हैं। आप इसमें diploma in physiotherapy, diploma in dialysis technology, diploma in radiology, diploma in nursing care assistant या diploma in tech x-ray technician, ANM, GNM जैसे कोर्स कर सकते हैं। अब बात करते हैं बैचलर डिग्री की, तो ये कोर्स आप अपने Graduation के बाद कर सकते हैं। आप bachelor in physiotherapy, bachelor in x-ray technician, bachelor in optometry या बैचलर इन एक्सरे टेक्नीशियन जैसे कोर्सेज भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इस फील्ड में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं। आप इस कोर्स को करने के बाद गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों फील्ड में काम कर सकते हैं। आप चाहें तो government hospital, private hospital, lab technician, lab, clinic या किसी भी मेडिकल फील्ड से जुड़े हुए क्षेत्र में काम कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपने B M L T, D M L T, C M L T जैसा कोर्स किया है तो आप खुद का लैब भी खोल सकते हैं। आपकी एवरेज सैलरी 15 से लेकर पैंतीस हज़ार तक हो सकती है। चलिए अब बात करते हैं कि आप CCB के द्वारा ये कोर्स कैसे कर सकते हैं। तो CCB से ये कोर्स करने के लिए आपको सबसे पहले W W dot C C B N I C dot in पर जाके अप्लाई करना होगा। अप्लाई करते वक्त आपको स्टेट सेलेक्ट करना होगा और साथ ही साथ ज़रूरी जानकारी देते हुए उनका फॉर्म भरना होगा। फॉर्म का कोई चार्जेस नहीं है। जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको एप्लीकेशन रिसिप्ट मिलेगा। एप्लीकेशन रिसिप्ट के कुछ दिनों के बाद आपको अपना काउंसलिंग लेटर निकालना है। काउंसलिंग लेटर में आपके लिए काउंसलिंग की जगह और साथ ही साथ काउंसलिंग का टाइम दिया होगा। जब आप काउंसलिंग में जाएंगे तो वहाँ के जो काउंसलर्स हैं वो आपको कोर्स से रिलेटेड, कॉलेज से रिलेटेड या फीस वगैरह से रिलेटेड सारी चीज़ों की जानकारी देंगे। इन सभी चीज़ों को जानने के बाद आप अपने मन के हिसाब से कॉलेज सेलेक्ट करके अपनी पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। तो चलिए, ये आपके पारा मेडिकल से जुड़ी जुड़ी हुई सारी जानकारी इस वीडियो में हमने कवर कर लिया है। अब अगले वीडियो में हम लोग किसी और टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक अपना ध्यान रखिए। Thank you.